हेलो एंड नमस्कार एवरीवन, मैं डॉक्टर Neha Tiwari स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पेट फूलने की समस्या के बारे में, जिसे हम बोलते हैं bloating. तो सबसे पहले ये समझते हैं bloating क्या होता है और इसके क्या कारण रह सकते हैं। Bloating का सिंपल सा मतलब है कि अगर पूरे गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट यानी जीआई ट्रैक्ट में अगर गैस बिल्डअप हो जाए या एक्यूमुलेशन हो जाए तो उसे हम टर्म करते हैं एज bloating. और आपको ये देखने को कैसे मिल सकती है कि पेट फूलता हुआ आपको पता लग सकता है, यानी abdominal डिस्टेंशन। उसके साथ आपको indigestion के symptoms बन सकते हैं, जैसे कि खाना अपच होना, acidity बनना या nausea रहना या फिर vomiting होना, जिसमें आपको कोई भी बिलियस पार्टिकल्स दिखे, यानी थोड़ा सा येलोइश frothy मटेरियल दिखे। तो ये सारी चीज़ें बताती हैं कि आपको bloating का प्रॉब्लम हो रहा है। अब bloating के क्या कारण हो सकते हैं, इनको समझते हैं। सबसे पहला और सबसे कॉमन रीज़न होता है कि आपका जो Diet है वो इस प्रकार का है जिसमें या तो आपने ऐसी चीज़ें ज़्यादा रखी हुई हैं जो कि आपको bloating कॉज करती हैं, अलॉन्ग विद that आप लो फाइबर इनटेक रखते हैं। तो इसको कैसे समझेंगे, जो भी लोग अपने Diet में फाइबर का कंटेंट कम रखते हैं, एज वेल एज खाने में फास्ट फूड ज़्यादा रखते हैं, हाई शुगर रखते हैं, हाई सॉल्ट रखते हैं या हाई स्पाइसेस रखते हैं, उसके साथ वो बहुत ज़्यादा फैटी और फ्राइड चीज़ों का यूज़ करते हैं, तो ये सारी Diet आपको लेके जाती है bloating की समस्या की ओर और आपको ये दिक्कत बनना चालू हो सकती है। दूसरा रीज़न bloating का हो सकता है ibs, जिसे हम बोलते हैं irritable bowel synrome. ये एक प्रकार का प्रॉब्लम है जिसका आज तक एग्जैक्ट कॉज किसी को भी नहीं पता लगा, लेकिन इसमें आपको वो सारे symptoms मिलते हैं जो कि indigestion के होते हैं, जिसमें पेट फूलना, अच्छे से मोशन पास ना होना, स्टिकी स्टूल्स रहना, indigestion बनना कॉमन हो जाता है। ibs को मैनेज करने के लिए डॉक्टर्स आपको या तो मेडिकेशन सजेस्ट करते हैं या आपको कुछ एक्सरसाइज रूटीन और एक स्ट्रिक्ट Diet पे रखते हैं ताकि उसको मैनेज कर पाए। तीसरा कारण bloating का हो सकता है हार्मोनल इम्बैलेंस। जैसे काफ़ी सारी फीमेल्स में देखा गया है कि उनको प्री पीरियड या ड्यूरिंग पीरियड या ओव्यूलेशन के टाइम पर bloating की समस्या को डील करना पड़ता है। इसके पीछे रीज़न होता है जब उनके बॉडी में पर्टिकुलर सेट ऑफ हार्मोन्स जैसे कि ईस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल ज़्यादा हो जाता है, तो उस वजह से जितने भी गैस्ट्रिक सिक्रीशंस है वो डाउनफॉल की ओर जाती हैं और उस वजह से काफ़ी सारे फीमेल्स ये बताती हैं कि उनको प्री पीरियड्स या ड्यूरिंग पीरियड्स या जब उनका साइकिल का फोर्टीन्थ डे होता है जिसे हम ओव्यूलेशन बोलते हैं, उस टाइम पर bloating का समस्या बनता है। Last but not the least, अगर पर्टिकुलर किसी चीज़ को खाने से आप एलर्जिक हैं या आपको इंटॉलरेंस है तो उसकी वजह से भी bloating आ सकती है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे, अगर किसी को liver संबंधित बीमारी है या फिर आप ये मान के चलिए उनको पित्त की थैली यानी गॉल ब्लैडर के संबंधित कोई बीमारी है, इसका भी प्राइम जो सिम्टम आपको देखने को मिलता है वो bloating ही होता है। तो ये कुछ कॉजेज़ थे जिससे हमें पता लगता है कि पर्टिकुलर किसी इंसान को bloating की समस्या ज़्यादा क्यों बन रही है। अब इसको मैनेज करने का सिंपल सा तरीका है, क्योंकि हमने डाइट से ही शुरू किया है तो हम डाइट पे ही सबसे पहले बात कर लेते हैं। आपको फाइब्रस डाइट ज़्यादा रखनी है, मतलब आप फ्रूट्स को अपने डाइट में इनकॉर्पोरेट कीजिए, ग्रीन वेजीज को इनकॉर्पोरेट कीजिए, साथ में आप सैलेड लीजिए इन स्टीम्ड फॉर्म जिसमें आप बीटरूट को ज़रूर रखिए। ये कुछ चीज़ें हैं जिनमें फाइबर कंटेंट बहुत अच्छा होता है और जितना फाइब्रस कंटेंट आप रखेंगे उतना आपके लोअर कोलोन एरिया में गैस फॉर्मेशन कम होगी। अलॉन्ग विद दैट ये आपको कॉन्स्टिपेशन से भी बचाएगा, क्योंकि जो लोग ज़्यादा कॉन्स्टिपेटेड रहते हैं उनके लिए बड़ा कॉमन है कि वो ईजिली गैस फॉर्मेशन की शिकायत को बताते हैं। तो सबसे पहले अपने डाइट में फाइबर कंटेंट को आपने बढ़ाना है। इसको देखने का तरीका यह है कि फीमेल्स में 25 ग्राम पर डे फाइबर का एक रिक्वायरमेंट होता है और मेल्स में 38 ग्राम पर डे होता है। तो अपना जो भी डाइट प्लान आप बनाना चाह रहे हैं उसमें आप इस तरह से चीज़ों को डालिएगा ताकि ये चीज़ पूर्ति हो जाए। अगर ये पूरा हो जाएगा बॉडी में तो आपको bloating की समस्या कम होने लगेगी। दूसरा सबसे कॉमन क्लासिक जो घर में फॉलो होता है, अजवाइन का पानी। तो मॉर्निंग में आप एम्प्टी स्टमक हाफ स्पून अजवाइन की ले सकते हैं गुनगुने पानी के साथ। तो अजवाइन को चबाते हुए आपने वो पानी के साथ लेना है। इससे भी गैस संबंधित जो भी दिक्कत होती है वो पास ऑन हो जाती है और उसकी वजह से आपकी bloating कम हो जाती है। नेक्स्ट, आपको अपने रूटीन में फिजिकल एक्टिविटी रखना बहुत ज़रूरी है। जितना ज़्यादा आप फिजिकल एक्टिविटी रखते हैं लाइक वॉकिंग या नॉर्मल एक्सरसाइज, जिसका रूटीन होना चाहिए at least thirty minutes a day for four to five times in a week, इससे आप बेटर कर पाते हैं अपने गैस एक्यूमुलेशन का प्रॉब्लम को। और अगर गैस रिड्यूस होती है तो ऑब्वियस सी बात है आपको bloating में भी हेल्प मिलता है। थर्ड, आप अपने लिए चाय बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे चाय में नॉर्मल चाय की बात नहीं कर रही हूँ, यहाँ पे आपको कैमोमिल टी का इस्तेमाल करना है। अगर आप कैमोमिल टी और हिबिस्कस टी का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको bloating से आराम मिलता है। स्पेशली जो मैंने आपको बताया था कि हार्मोनल रिलेटेड अगर bloating होती है तो वहाँ पर ये बहुत ही अच्छे से काम करती है, तो इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। At least two cups a day आप इसे ले सकते हैं। नेक्स्ट, आपको ध्यान क्या देना है, आप जब भी अपनी मील्स लें तो सबसे पहले तो स्मॉल कम अमाउंट में खाना है, फ्रीक्वेंटली खाना है, मतलब स्मॉल एंड फ्रीक्वेंट मील्स। जितना समय तक आप अपने स्टमक को एम्प्टी रखते हैं उतना ज़्यादा आप प्रोन हो जाते हैं गैस फॉर्मेशन के लिए। तो थोड़े-थोड़े टाइम पे खाएं और अपनी भूख से थर्टी परसेंट कम ही खाएं, मतलब भूख लग रहा है तो सेवेंटी परसेंट ही आप अपने स्टमक को फील करें। तो इस तरह से आपको अपने मील्स लेने चाहिए। अब आपको क्या नहीं करना है, सबसे कॉमनली अल्कोहल एंड स्मोकिंग अगर है तो उसे अपने डाइट से और रूटीन से हटाना है। नंबर टू, आपको high sugar and high salt को कट डाउन करना है, क्योंकि ये gassy फूड्स में काउंट होता है। बहुत ज़्यादा नमक और बहुत ज़्यादा शुगर का अगर इस्तेमाल करते हैं तो उससे फ्लूइड रिटेंशन होना, अलॉन्ग विद दैट आपके बॉडी में आप ये भी पा सकते हैं कि आपको एंकल स्वेलिंग ज़्यादा हो रहा है, स्किन रिलेटेड इश्यूज हो रहे हैं और bloating बढ़ रहा है, gas बन रहा है, indigestion हो रहा है। तो इसलिए ये भी आपको डाइट से हटाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसको मैनेज करने के लिए आप पेपरमेंट टी ले सकते हैं, प्रोवाइडेड आपको हाइपर acidity का प्रॉब्लम ना हो। थर्ड, जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आपका सीडेंट्री लाइफस्टाइल है तो उसको अवॉइड करना है और आपको मूव करना है। इन शॉर्ट आपको एक्सरसाइज करना है, जैसा मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको नहीं करनी है और अगर आप ये चीज़ें फॉलो करते हैं तो इससे आप bloating की समस्या से दूर हो सकते हैं। अब अगर आपको liver संबंधित कोई भी तकलीफ है, उसकी वजह से bloating हो रहा है, तो इससे आपको पता लग सकता है कि हो सकता है आपके बॉडी में असाइटिस का प्रॉब्लम डेवलप हो रहा हो। असाइटिस का मतलब कि आपके abdomen एरिया में बहुत ज़्यादा फ्लूइड एक्यूमुलेशन हो रहा है। तो liver के पेशेंट में अगर बहुत ज़्यादा bloating हो रही है और पेट फूलता हुआ लग रहा है और वज़न तेज़ी से बढ़ रहा है, तो ये इंडिकेट करता है एक हार्म को कि बॉडी में शायद असाइटिस डेवलप हो रहा है। तो इसलिए इस सिम्टम पर ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है किसी भी liver मरीज़ के लिए। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको liver संबंधित कोई भी तकलीफ है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, हमारी टीम के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और अपने लिए एक राइट ट्रीटमेंट चूज़ कर सकते हैं। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक आप सब अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।